अस्सलामों अलेकुम बिस्मिल्लै रिक्मान उप्रहीम प्यारे दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चोहत की दो रकत नमाज पढ़ने का मुकमर तरीका इस्टेप बाइस्टेप कम्प्लीट वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक चोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ दिल से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजेगा और अपने दोस्तों में शेर भी कर दीजेगा ताकि उन लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाएं जिनको ये नमाज पढ़नी नहीं आती है और आप भी सवाब के हगदार बन सकते हैं दोस्तों सबसे पहले दियत करनी होगी नियत इस तरह से करें नियत की मैंने दो रकत नमाज, नफिल, वक्त, जोहर का वास्ते अल्लह ताला के रुख मेरा काबाई शरीफ के तरब अल्लह अक्बर इसके बाद आप सना पढ़ें इसके बाद आप सुरह फात्या एक बार पढ़ें इसके बाद कोई भी एक सुरत जो आपको याद हो पढ़ लें फिर आप रुख में जाएं, रुख में तीन मरतबां सुभान रब्य अर्जीम पढ़ें ये पढ़ने के बाद समिय अल्लह अल्यमन हमिदा कहते हुए रुख से सीधे खड़े हो जाएं अल्लह अकबर कहते हुए सजदे में जाएं सजदे में सुभान रब्य अला तीन मरतबा पढ़ें अल्लह अकबर कहते हुए सजदे सूटें फिर वापस से अल्लह अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं दूसरे सजदे में आप तीन मरतबा सुभान रब्यल आला पढ़ें। यह हो गई आपकी एक रकात नमाज complete। अल्ला हुकबर के साथ दूसरे रकात के लिए खड़े हो जाएं। दूसरे रकात भी पहले रकात के तरही मुकमल करें। फिर रुकू और सजदे मुकमल करने के ब